चुनाव में Sahada और Sujangarh में कांग्रेस की जीत पर मंत्री Bhanwar Singh Bhati ने जनता का आभार जताया। उन्होंने कहा कि गहलोत सरकार के कामों पर भरोसा किया गया। मंत्री भाटी ने खास बातचीत की हमारे संवाददाता जियाउद्दीन खान से।
उपचुनाव में प्रदेश में कांग्रेस ने शानदार जीत हासिल की है। सरकार को इसका पूरा क्रेडिट दिया गया है। शिक्षा मंत्री भंवर सिंह जी भाटी हमारे साथ मौजूद हैं। सर, एक बड़ी जीत कांग्रेस को मिली है, किस तरह से?
देखिए, Rajasthan में तीनों ही उपचुनाव में हमारे जननायक मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी पर लोगों ने विश्वास और भरोसा व्यक्त किया है। पिछले सवा दो साल में जिस प्रकार से हमारी सरकार ने अशोक गहलोत जी के नेतृत्व में पूरे प्रदेश के हर वर्ग के लिए बहुत सारी योजनाएँ लेकर के आए, बहुत सारे काम हुए हैं, चाहे चिकित्सा के क्षेत्र में, चाहे कोरोना का कुशल प्रबंधन की हम बात करें या दूसरे क्षेत्रों में जो बजट पेश किया है, अभी 2021 का बजट पेश किया है, बहुत शानदार बजट पेश किया है और उसमें हर क्षेत्र को, हर वर्ग को, गांव और ढाणी तक जोड़ने वाले काम माननीय मुख्यमंत्री जी ने बिना मांगे दिए हैं। तो मैं कहना चाहूँगा कि इन तीनों उपचुनाव में इस क्षेत्र की जनता ने अशोक गहलोत जी के द्वारा किए गए कार्यों पर मोहर लगाई है। मैं Sujangarh जिले का प्रभारी होने के नाते, चूरू जिले का प्रभारी मंत्री होने के नाते मैंने ज़्यादातर समय Sujangarh में काम किया। पिछले दो तीन महीने में लगातार Sujangarh के लोगों के बीच में रहा हूँ। Sujangarh के लोग मास्टर भंवरलाल जी से उनका पारिवारिक जुड़ाव है, क्योंकि पचास साल का मास्टर भंवरलाल जी का राजनीतिक जीवन था। मनोज मेघवाल उनके सुपुत्र हैं। निश्चित रूप से मास्टर भंवरलाल जी के द्वारा किए गए कार्यों का भी लाभ कांग्रेस के उम्मीदवार मनोज मेघवाल को मिला है। कांग्रेस पार्टी की सरकार ने जो काम किए हैं उस पर Sujangarh की जनता ने मोहर लगाई है। और मैं यही कहना चाहूँगा कि सबसे पहले तो मैं तमाम हमारे मतदाताओं को, Sujangarh के मतदाताओं को धन्यवाद दूंगा, वहाँ के तमाम कांग्रेस के कार्यकर्ताओं को धन्यवाद दूंगा और हमारे साथ काम करने वाले पूरी टीम के जो हमारे पीसीसी चीफ डोटासरा जी ने और मुख्यमंत्री जी ने, अजय माकन जी ने जिन कार्यकर्ताओं की ड्यूटी लगाई थी, उन सब लोगों ने बहुत ही मेहनत के साथ Sujangarh में गए, जनता के बीच में जाकर के आम हम सरकार की योजनाओं को लेकर के गए, उनको कांग्रेस की रीति नीति के बारे में बताया। तो निश्चित रूप से मैं कहना चाहूँगा कि लोगों ने कांग्रेस पार्टी पर और हमारी सरकार पर पूरा भरोसा किया है।